नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका VH news में और मैं हूं आपके साथ विवेक तिवारी। दोस्तों, खबर उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद से है, जहां अमेरिकी पिज्जा कंपनी पर एक महिला ने एक Crore रुपए के हर्जाने का मुकदमा ठोका है। सुनकर आप भी हैरान हो गए ना, लेकिन सच यही है। हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि पिज्जा कंपनी ने ऐसी क्या गलती की है कि महिला ने कंपनी पर एक Crore रुपए के हर्जाने का मुकदमा कर दिया है। दोस्तों, हुआ यूं कि गाजियाबाद में रहने वाली दीपाली ने एक रेस्टोरेंट से वेज पिज्जा ऑर्डर किया था, लेकिन कंपनी ने गलती से नॉनवेज पिज्जा भेज दिया था, जिसके बाद दीपाली ने कंपनी पर धार्मिक भावना को आहत करने का आरोप लगाया और उपभोक्ता अदालत में कंपनी के खिलाफ एक Crore रुपए हर्जाना ठोक दिया। महिला ने याचिका में कहा है कि मैंने 21 मार्च 2019 को पिज्जा आउटलेट से शाकाहारी पिज्जा ऑर्डर किया था। उस दिन होली का दिन था। मैं और मेरे बच्चे त्यौहार मनाने के बाद भूखे थे। कंपनी ने 30 मिनट में डिलीवरी करने के बजाय पिज्जा की देर से डिलीवरी की। हालांकि मैंने इसे अनदेखा कर दिया। महिला ने आगे कहा कि जैसे ही मैंने पिज्जे का एक टुकड़ा खाया तो मुझे महसूस हुआ कि यह मांसाहारी पिज्जा है। पिज्जे में मशरूम के बजाय मांस के टुकड़े थे। इसके साथ ही दीपाली ने अपनी याचिका में दावा किया है कि वह अपनी धार्मिक मान्यताओं, शिक्षाओं, पारिवारिक परंपराओं, खुद के विवेक और अपनी पसंद के कारण शुद्ध शाकाहारी है और नॉनवेज पिज्जा खाने के बाद उन्होंने अब पिज्जा खाना बंद ही कर दिया है। वहीं दीपाली की वकील फरहत वारसी ने उपभोक्ता अदालत को बताया कि दीपाली ने तुरंत ग्राहक सेवा अधिकारी को फोन किया और वेज पिज्जे की जगह घर में नॉनवेज पिज्जा देने की लापरवाही पर शिकायत की। कुछ दिनों बाद पिज्जा आउटलेट के एक मैनेजर ने दीपाली को फोन किया और पूरे परिवार को मुफ्त में पिज्जा देने का वादा किया। हालांकि दीपाली ने उसे फिर से कहा कि यह मामला छोटी सी गलती का नहीं है, क्योंकि कंपनी ने धार्मिक विश्वासों और प्रथाओं को चोट पहुंचाई थी। दीपाली की वकील का दावा है कि इससे उनके क्लाइंट को अस्थायी मानसिक पीड़ा हुई। अब उन्हें कई लंबे और महंगे अनुष्ठान करने होंगे, जिसके लिए उन्हें अपने पूरे जीवन के दौरान लाखों रुपए खर्च करने होंगे। दीपाली ने उपभोक्ता अदालत में एक Crore रुपए का मुआवजा देने के लिए कंपनी को निर्देश देने की मांग की है। वहीं दिल्ली जिला उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग ने पिज्जा आउटलेट से महिला की शिकायत पर जवाब दाखिल करने को कहा है। बहरहाल दोस्तों, इस मामले पर आपका जो भी कहना है कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें और वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।